हेलो फ्रेंड्स मेरे स्पामिस्ट्री एंस्टॉलोजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनालसिस करेंगे सेंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती है तो एज यूजल शुरू करूंगा फिंगर्स के अनालसिस दोस्तो अब आप सुन सकते हैं मेरे स्टॉलोजी से जुड़े हुए आउडियोस खबरी आप के जरीए अगर आप खबरी आप के जरीए मुझे सुनना चाहते हैं जो तिश्के उपाई जानना चाहते हैं तो मुझे खबरी आप पर फॉलो कीजिए खबरी आप को डाउनलो भीग कर सकते हैं दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वारिश शेप बनाती हुई जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नीचर को और अगर आप इनकी फिंगर्स को चेक करें तो आपको नजर आएगा काफे थिक फिंगर्स हैं और काफी सारी सीधी खड़ी रिखाएं इनकी फिंगर्स के उपर मौचूद हैं इन रिखाओं के मैं बात कर रहा हूँ जो इस तरह से सीधी खड़ी रिखाएं लगभग इनके सभी फैलेंजिस के उपर नजर आ रही हैं ऐसे रिखाओं का होना बहुत ह आना जाता है ऐसे नेटिव काफी जदा मिलनसार नीचर के होते हैं और दूसरों के साथ बहुत ही तहजीब से पेश आने वाली परसनालिटीज होती हैं फिंगर्स की थिकनेस को अगर देखा जाए तो आप यहां से देख सकते हैं इनके बेस फैलेंजिस काफी थिक फिंगर्स यहां जो गुरू की फिंगर है इसके मुकाबले काफी ज़ादा लंबाई में है सूर्य फिंगर्स जो दर्शाती हैं काफी अच्छी creative और artistic qualities को ऐसे native काफी creative nature के होते हैं artistic type की nature रहती है और ब्रस्पती फिंगर्स यहां पर थोड़ी short है जिस वज़े से leadership qualities में थोड़ी सी कम ही रह सकती है और इन्हें घर से दूर रहना पर सकता है यानि के परवास करना पर सकता है कई बार मैंने देखा ऐसे लोग जिनकी यह index finger जो short होती है यह study के सलसले में जौब के सलसले में घर से दूर रहते हैं या तो hostel में रहकर पढ़ाई करते हैं यहां घर से दूर किसे आपकी nature को ऐसे में लोग बहुत ही मेहनती होते हैं और अपनी इसी मेहनती होने की quality की वज़े से life में काफी अच्छी progress पा लेते हैं और अगर हम इनकी सबसे छोटी उंगली यानि के mercury finger की बात करें तो आप यहां पर देख सकते हैं mercury finger बिल्कुल straight है लंबाई में यह है सूर रिमांट भी अच्छा हो इनका business equipment भी काफी अच्छा रहता है business करने की capability इनके भीतर रहती है और थोड़ी witty type की personality होती है और इनकी calculations भी strong रहती है जैसी calculations चाहिए होती है business करने के लिए पूरे analysis करने की capability इनके भीतर रहती है इसे कह सासाथ आप देख सकते हैं कि fingers काफी सटी हुई है अपस में फिंगर्स में गैपस नहीं है बिल्कुल भी यहां पर आप देख सकते हैं बिल्कुल आपस में सठी हुई फिंगर्स जो दरिशाती है money management को ऐसे व्यक्ति जिनकी फिंगर्स में gaps होते हैं उनका जो money management है थोड़ा सा week हो सकता है ऐसे व्यक्ति करना है ऐसी चीजों में काफी सक्षम होते हैं काफी capable होते हैं और इसकी वज़ा से life में काफी अच्छा धन एक अत्रित कर पाने में काम्याब रहते हैं यहां तक हमने इनकी fingers को चेक किया चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी mounts को और इनकी सभी रेखाओं को भी तो अगर मैं यहां पर एक line draw करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन ली जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट शनी माउंट और इनका गुरू माउंट तीनों ही अच्छी position में है high set है weak नहीं है और even इनका जो मरकरी माउंट हलका सा low set है लेकिन उभरा हुआ माउंट है जो बहुत ही positive चिन है आपको दिखाना चाओंगा यहां पर जो positive चीज़ें इनके हाथेली में है सबसे पहले तो मरकरी माउंट से ही शुरू करते हैं मरकरी माउंट का जो यहाँ एरिया है आप देख सकते हैं बिल्कुल उभरा हुआ और मरकरी फिंगर के लंबाई अच्छी है तो यहाँ पर मरकरी के strength अच्छी रहेगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं दो खड़ी रिखाएं मौजूद हैं और एक लंबी मरकरी लाइन इंके थेली में इस तरह की चीज़ें होना इंडिकेट करता है का ऐसा व्यक्ति बिजनस के जरीए काफी अच्छा धन कमा सकता है बिजनस एक्कुमेंट स्ट्रॉंग रहता है ऐसे व्यक्ति का लेकिन अगर हम यहाँ पर मनी ट्रैंगल की बात करें तो सूर्य रेखा से मनी ट्रैंगल बन रहा है जो कि माइंड लाइन यहाँ पर बहुत लंबी नहीं है माइंड लाइन यहाँ पर आकर रुक रही है अगर मरकरी रेखा इस तरह से जैसे यह मरकरी रेखा इस रेखा से हो रही है जो सूर्य मौंट की तरफ चली तो ट्राइंगल बन रहा है इस वज़े से धन का संचय अच्छा होगा लेकिन अगर मरक्री लाइन से ट्राइंगल बने तो और भी ज्यादा बेतर होता है और अब बात करते हैं कि सूर्य मौंट की क्योंकि सूर्य रेख का सूर्यमाउंट अंदर की तरफ दबता हुआ अगर नजर आए लेकिन फेम जरूर मिल सकता है यानि पहचान जरूर हो सकते सूर्य रेखा इनके हाथ में इस तरह से आगे बढ़ती हुई और यहां पर एक डीप कट लाइन अब दिख सकते हैं सूर्य रेखा का मौझूद होना यह थेली में बहुत बड़ी बात होती है अगर सूर्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ में है तो ऐसे व्यक्ति पालिटेक्स में ट्राइ कर सकते हैं और उसके साथ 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 society में काफी अच्छी पहचान ऐसे native की जरूर बनती है और अगर यह रेका बिना टूटे हुए हो जैसे यहां से शुरू होकर इस तरह से लंबी रेका कुछ इस तरह से बिलकु सीधी रेका अगर किसी native के हाथ में हो तो इसके परभाव बहुत अच्छे होते हैं तो यहां पर थोड़ी सी weakness है क्योंकि यहां पर एक तो आप देख सकोगे के एक से ज्यादा रिखाएं इस mount के ओपर छोटी छोटी रिखाएं आपको नजर आएंगी जितनी ज्यादा रिखाएं इस mount के ओपर होती हैं उतना confusion भी native को रहता है करियर का चुनाव करने में ऐसा व्यक्ति बड़ी जल्दी डिसाइड नहीं कर पाता कि कौन सा करियर उसके लिए सबसे बहतर रहेगा multi-tasking type के personality ऐसे व्यक्ति के होती है जिनके सूर्य माउंट के ओपर इस तरह से काफी सारी रिखाएं मौजूद हो ऐसे व्यक्ति एक समय पर कई कई काम अपने हाथ में ले सकते हैं तो ऐसे qualities इनके बीतर जरूर रहेंगी बात करते हैं इनकी शनी माउंट की शनी माउंट हलका सा दबता हुआ लेकिन शनी फिंगर काफी अच्छी है शनी माउंट बेशक दब रहा है जिसकी वज़े से मेहनती नेच्चर रहेगी या दूसरे शब्दों में कहें कि इने मेहनत लाइफ में काफी करनी पड़ेगी और एक लंबी शनी रेखा इनके हाथ में मौझूद है यहां से आप देख सकते हैं इस तरह हैं से यहां तक पहुँचती हुई लंबी शनी रेखा वो भी चंदर माउंट से यह जो एरिया है चंदर माउंट यहां बाहरी लोगों की स्पोर्ट को दर्शा आता है ऐसे विक्ति जिनके मून माउंट से ऐसी एक लंबी रेखा मौझूद हो और शनी माउंट तक कम्पलीट पहुँच रही हो बहुत भागयशाली होते हैं ऐसे विक्ति को अपने पार्टनर की स्पोर्ट मिलती है या हम यह कहें कि पार्टनर के आने के बाद आफ्टर मैरे यह ऐसे विक्ति का भागयवदे शुरू हो जाता है और ऐसे विक्ति विदेश से भी धन कमा सकते हैं चाहे अपने एक अंट्री में बैठर बैठर ही विदेश से जुड़ा के काम कर लें या विदेश में जाकर धन कमाएं किसी भी तरह से फॉरण से इंकम के चांसिस ऐसे लोगों के लाइफ में ज्यादा रहते हैं एगर एक लंबी शनी रेखा चंदर माउंट से शुरू होकर सीधा शनी माउंट तक पहुंच रही हो तो यहाँ पर यह एक भागयशाली तेली मैं कहूंगा जिन यहाँ पर कोई रेखा हो थोड़ी उपर इससे ऐसी एक गोलाकार रेखा हो इसे कहा जाता है रिंग ओफ सोलोमन यानि के जिसको गुरू वलाय भी नाम दिया जाता है लेकिन यहाँ पर कम्प्लीट गुरू वलाय नहीं है गुरू वलाय से थोड़ी नीचे एक तरशी ने रेखा है जिसके हम जिसकी वज़े से व्यक्ति को थोड़ा से विराग्या भी हो सकता है विराग्या की भावना लाइफ में रह सकते है इस तरह की रेखा होने से लेकिन spiritual minor personality रहती है मान समान जरूर मिलता है ऐसी रेखाएं होने से अगर ऐसी रेखाएं हाथ में मौझूद हो तो व्यक्ति बहुत साथ धार्मिक प्रविती का होगा दूसरों की help करने वाला होगा और समाज सेवा के काम करने वाली nature व्यक्ति की रहती है ऐसे व्यक्ति को society में काफी अच्छी पहचान और जो प्रतिष्ठा है ऐसे व्यक्ति की society में काफी अच्छी रहती है उसी का साथ साथ अगर हम इनके अंगोठे पर बनने वाले यव के चिन को देखें तो लगभग कम्पलीट होता हुआ यहां से थोड़ा सा खुला हुआ यव का चिन लेकिन यव का च अगर बंद हो जाता है और इस तरह से पूरी तरह से कम्पलीट हो जाता है तो और strong result इसके मिल सकते हैं आगे देखते हैं इनकी line of heart को हाट की line अगर देखें तो इस तरह से आगे बढ़कर विश्णु चिन यहां पर create करती हुई वी symbol इसको हम कहते हैं जब by fork हाट की line हो ऐस व्यक्ति लकी होते हैं भागशाली होते हैं progress के मामले में काफी अच्छी progress इनकी रहती है सासाथ आप यहां पर देख सकते हैं दो उठने वाली ऊपर की तरफ उठने वाली रिखाएं यहां पर इनके गुरू माउंट पर चल रही है इनने भी progress lines का नाम दिया जाता है तो progress क पर ऐसा वी सिंबल बनता है, बाइफोर्क हार्ट लाइन होती है, उन्हें हमेशा मैं यही सुझस्ट करता हूँ, कि कभी भी गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश ना करें, यह से रिश्वत का पैसा है, यह किसी तरह से अनफेर मनी है, उसको कभी ना लें, ऐसा करने से लाइ की हीज में चलकर हार्ट से रिलेटर कुछ दिखते हैं, इनको परिशान कर सकती है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो सकती है, हास से सबंदित, यानिके ब्लड फ्लो से सबंदित दिखते हैं, लाइफ में आने की संभावना, इनकी हार्ट की लाइन दर्शा रही है, माइन land या कोई भी fly इनके mind land में नहीं है इस वज़े से practical type की personality और mind इनका अच्छा रहेगा और अगर हम बात करें इनकी line of life की life की line काफी अच्छी length में है जिस वज़े से जो age है इनकी काफी रहेगी लगबग 85 के आसपास की age को यह enjoy कर पाएंगे लेकिन इन्हें अपनी हार्ट की health का जादा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि अगर हार्ट की line के ओपर कोई fly हो तो mind की line चाहे कितनी भी लंबी क्यों ना हो उसमें भी दिक्कतें आ सकती हैं लेकिन अगर हार्ट की health का ध्यान रखते हैं तो यह अपनी 85 तक की age को complete कर पाएंगे उसके साथ अब देख सकते हैं एक अंदर की तरफ चलने वाली रेखा मौचूद है जिसको mangal रेखा कहा जाता है ऐसी mangal रेखा अगर किसी व्यक्ति के समावनाएं बढ़ जाती है इस रेखा के होने की वज़े से और इनका venus mount जो है काफी उपरा हुआ है जिस वज़े से life में luxury रहेगी एशो अराम रहेगा और venus mount पर कुछ worry lines बारीक रेखाएं मौजूद हैं जिसकी वज़े से थोड़ी सी worries भी रह सकती है family life को लेकर और अगर हम बात करें इनके चंद्रमाउंट की तो कोई भी negative chin इनके चंद्रमाउंट पर नजर नहीं आ रहा है चंद्रमाउंट से इस तरह से फेट लाइन का उपर की तरफ बढ़ना लंबी दूरी की यात्राओं को भी दर्शा आता है लंबी दूरी की यात्रा इन लाइफ में कई बारे इनको करनी पड़ सकती हैं तो यह कुछ analysis थे इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है के सबी सुवालों के जवाब एक ही वीडियो के तरुद दूँ लेकिन फिर भी कोई नो कुछ चिनिया सुवाल रह जाता है तो इनसे request है कि अगर इनका पी question pending है तो मुझे WhatsApp मेसेज करें मेरा वीडियो वाच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वा